हेलो my dear viewers, कैसे हैं आप सब लोग? मैं KarimAhmad Advocate, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Legalandsocialawareness। दोस्तों, वैसे तो मैंने सेक्शन 125 CrPC जिसमें मेंटेनेंस क्लेम किया जाता है उसके संबंध में ऑलरेडी दो वीडियोस बनाए हुए हैं। मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में दे दूंगा, आप वहां जाकर के देख सकते हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों से मेरे एक व्यूअर और कुछ अन्य व्यूअर्स के द्वारा, कुछ क्लाइंट्स के द्वारा ये पूछा जा रहा है कि 125 के जो केसेस होते हैं कोर्ट में, उन केसेस को चलने का पूरा प्रोसेस क्या होता है, केस फाइलिंग से लेकर के जजमेंट तक की संपूर्ण प्रक्रिया क्या होती है, मैं उसके बारे में वीडियो में बात करूं। तो आज की वीडियो में मैं इसी के बारे में बात करूंगा कि सेक्शन 125 CrPC का केस कोर्ट में फाइल करने से लेकर जजमेंट तक कितनी स्टेजेज होती हैं और पूरा प्रोसेस क्या होता है, उसी के संबंध में बहुत ब्रीफ में और बहुत ही कम समय में आसान शब्दों में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। तो साथियों, शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस संबंध में संपूर्ण जानकारी क्या है। साथियों, सेक्शन 125 CrPC के तहत जब कोई भी महिला अपना मेंटेनेंस करने में अनेबल होती है, यानी असमर्थ होती है, तो वो कोर्ट में 125 का केस फाइल करती है। यानी 125 सेक्शन CrPC के तहत एक एप्लीकेशन ड्राफ्ट की जाती है और इसके बाद जिस कोर्ट को, जिस जिले में जिस कोर्ट को जुरिस्डिक्शन इस तरीके के केस को एंटरटेन करने का, कहीं पर फैमिली कोर्ट है, कहीं पर जुडिशियल मजिस्ट्रेट की कोर्ट को जुरिस्डिक्शन है, उस कोर्ट में 125 CrPC की एप्लीकेशन को फाइल कर दिया जाता है। इस एप्लीकेशन को फाइल करने के लिए जिन फॉर्मेलिटीज की ज़रूरत होती है उसमें से शादी के प्रूफ की ज़रूरत होती है। अब शादी के प्रूफ में शादी का कार्ड हो सकता है, शादी की फ़ोटो हो सकती हैं, अगर मैरिज रजिस्टर्ड हुई है तो रजिस्ट्रेशन का सर्टिफिकेट हो सकता है। इन सारी चीज़ों को लगाने के बाद केस कोर्ट में फाइल हो गया। कोर्ट ने अपोजिट पार्टी को नोटिस जारी किया। एक बार, दो बार, तीन बार लगातार नोटिस जारी किया जाता है। इस कोविड टाइम पे मैसेजेस के माध्यम से भी अपोजिट पार्टी को केस की इंफॉर्मेशन दी जा रही है। अगर नोटिस भेजने के बाद भी कोर्ट में अपोजिट पार्टी अपीयर नहीं होती तो फिर लोकल न्यूज़पेपर में पब्लिकेशन कराने की एप्लीकेशन एफिडेविट के साथ दी जाती है और कोर्ट उसको लोकल न्यूज़पेपर में पब्लिकेशन कराने का ऑर्डर दे देती है। इसके बाद भी अगर नहीं आता तो फिर सर्विस होल्ड होगी, केस एक्स पार्टी प्रोसीड होगा, उसकी एक अलग प्रक्रिया होगी। किसी दूसरे वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे कि एक्स पार्टी केस कैसे डिसाइड होते हैं। आज हम बात करते हैं कि जहां दोनों लोग अपीयर हो गए, कोर्ट ने नोटिस भेजा, अपोजिट पार्टी मान लेते हैं कि अपीयर हो गई। अपोजिट पार्टी जैसे कोर्ट में अपीयर होगी तो एक एप्लीकेशन देगी, अपने लॉयर के साथ जाएगी और उस एप्लीकेशन में मांग करेगी कि 125 CrPC के एप्लीकेशन के हमें कॉपी प्रोवाइड की जाए हमें, और डब्ल्यूएस लगाने यानी रिटन स्टेटमेंट जिसको ऑब्जेक्शन बोलते हैं उसको फाइल करने का मौका दिया जाए।
कोर्ट जिस पार्टी ने 125 का केस फाइल किया है उसको डायरेक्शन देती है कि आप इनको कॉपी प्रोवाइड करें और अपोजिट पार्टी को ऑब्जेक्शन फाइल करने का टाइम दे देती है। इसके बाद अपोजिट पार्टी उसमें ऑब्जेक्शन फाइल करता है। ऑब्जेक्शन फाइल करने के बाद अगर 125 फाइल करने वाली पार्टी, जिसको कि वादिनी बोलते हैं, एप्लीकेंट बोलते हैं, अगर वो उसका कोई रेप्लिकेशन फाइल करना चाहती है तो रेप्लिकेशन फाइल कर सकती है। इसी दौरान दोस्तों 125 का केस फाइल करने वाली महिला के द्वारा एक एप्लीकेशन और दी जाती है इंटरिम मेंटेनेंस के लिए कि हमें during the pendency of the case interim maintenance दिलाया जाए। तो इंटरिम मेंटेनेंस की भी कॉपी अपोजिट पार्टी को दी जाती है और उसका भी ऑब्जेक्शन अपोजिट पार्टी कोर्ट में फाइल करती है। इसके बाद आर्गूमेंट होता है और आर्गूमेंट के बाद अगर कोर्ट को लगता है कि इसमें इंटरिम मेंटेनेंस का ऑर्डर करना चाहिए तो कोर्ट इंटरिम मेंटेनेंस का ऑर्डर कर देती है उस महिला के पक्ष में जिसने कि 125 का केस कोर्ट में फाइल किया है। इसके बाद केस फिक्स हो जाता है एविडेंस पे। एविडेंस पे केस फिक्स होने के बाद वो महिला जिसने कि 125 का केस फाइल किया है कोर्ट में रिटर्न एफिडेविट एविडेंस के रूप में दाखिल करती है। इसके बाद अपोजिट पार्टी उससे क्रॉस एग्जामिनेशन करती है। फिर एप्लीकेंट के द्वारा किसी दूसरे विटनेस का एफिडेविट कोर्ट में एविडेंस के रूप में फाइल किया जाता है। फिर अपोजिट पार्टी के द्वारा उसे क्रॉस किया जाता है। इसी तरीके से एक या एक से ज़्यादा जितने भी विटनेसेस हैं एप्लीकेंट के, उन सारे विटनेसेस के affidavit one by one court में फाइल किए जाते हैं एविडेंस के रूप में और अपोजिट पार्टी के द्वारा वन बाय वन सबसे क्रॉस एग्जामिनेशन किया जाता है। जब अपोजिट पार्टी कोर्ट में ये रिटर्न में दे देती है कि अब हमारी एविडेंस क्लोज हो गई, अब हमें कोई फर्दर एविडेंस नहीं फाइल करनी, तब केस शिफ्ट हो जाता है अपोजिट पार्टी की एविडेंस में। जब ओपी के एविडेंस में कोर्ट केस फिक्स हो जाता है तो फिर अपोजिट पार्टी अपना रिटर्न एफिडेविट एविडेंस के रूप में कोर्ट में फाइल करती है। यहां पर मैं एक बात और बता दूं कि दोनों पक्षकारों के द्वारा जब अपने एफिडेविट कोर्ट में फाइल किए जाते हैं तो उन एफिडेविट्स के साथ वो महिला जिसने 125 का केस कोर्ट में फाइल किया है उन तमाम डॉक्यूमेंट्स को भी कोर्ट में फाइल कर सकती है जो प्रूफ हस्बैंड की सैलरी से रिलेटेड, रिलेटेड हो, जो उसके साथ क्रुएलिटी करने से रिलेटेड हो और जो उसका बिना किसी रीजनेबल रीजन के उसका परित्याग किए हुए है उससे रिलेटेड अगर कोई एविडेंसेस हैं, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है, तो उसको भी उन एफिडेविट्स के साथ फाइल किया जा सकता है। ठीक इसी तरीके से हस्बैंड के द्वारा भी उन तमाम एविडेंसेस को अपने एफिडेविट के साथ लगाया जा सकता है जो उसने अपने डोमेस्टिक लाइफ में रहने के दौरान अपनी वाइफ के साथ व्यवहार किया हो और जो वाइफ के एलिगेशंस को काउंटर कर रहे हों, ऐसे एविडेंसेस को, ऐसे प्रूफ को भी एफिडेविट के साथ एनेक्स किया जा सकता है।
अब एफिडेविट अपोजिट पार्टी का फाइल होने के बाद जो वादिनी के एडवोकेट हैं या वादिनी खुद उस अपोजिट पार्टी से क्रॉस एग्जामिनेशन करेगी। इसी तरीके से अपोजिट पार्टी का दूसरे विटनेस का एफिडेविट आएगा, उससे क्रॉस एग्जामिनेशन होगा। फिर तीसरे विटनेस का एफिडेविट आएगा एविडेंस के लिए, उससे क्रॉस एग्जामिनेशन होगा। ये सब दोनों तरफ से एविडेंस जब कोर्ट में कंप्लीट हो जाती है तब केस फिक्स हो जाता है आर्गुमेंट पे। फिर दोनों पार्टीज की कोर्ट में आर्गुमेंट होती है और आर्गुमेंट सुनने के बाद कोर्ट को फिर यह तय करना होता है दोनों पक्षकारों द्वारा, दोनों बौद्ध पार्टीज के द्वारा जो कोर्ट में एविडेंसेस और प्रूफ फाइल किए गए हैं, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ हों या और भी जो बातें लिखी गई हैं एफिडेविट्स में, उनके बेसिस पे और क्रॉस एग्जामिनेशन के बेसिस पे कोर्ट यह तय करती है कि क्या महिला अपना भरण पोषण करने में असमर्थ है, क्या महिला के साथ क्रुएलिटी की गई है, क्या महिला को बिना किसी रीजनेबल रीजन के हस्बैंड अपने से दूर किए हुए है और हस्बैंड की इनकम क्या है। इन तमाम चीज़ों को कोर्ट विचार करती है और विचार करने के बाद फिर ऑर्डर पास करती है। मेंटेनेंस का ऑर्डर भी कर सकती है और मेंटेनेंस के केस को खारिज भी कर सकती है। दोस्तों, मैंने एक इस टॉपिक पर भी वीडियो बनाया है कि वो कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जब एक हस्बैंड अपनी वाइफ को मेंटेनेंस देने से बच सकता है। मैं उसका लिंक भी आई बटन में दे दूंगा, उसको भी आप वहां जा कर के देख सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी एक महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून की विभिन्न तरीके की जानकारियों के लिए देखते रहें Legalandsocialawareness.